क्योंकि हम परिवारों से बहुत कुछ सीखते हैं, मैं आपको एक पते की बात बोल दूँ, बहुत अच्छी बात है जिससे हमारी आने वाली नसलों को भी कुछ सीखने को मिल सकता है, जब हमारे देश में सरकस में जानवरों की खेल पर पबंदी लग गई कि आप टॉर्चर क खाते थे और हाथी चारा खाते थे तो उनका खर्च हो रहा था, इंकम नहीं थी, तो सरकस बाल ने सोचा, अब इनका क्या करेंगे, उन्होंने दस के दस शेरों को एक ट्रक में बिठा कर बंगाल के जंगलों में छोड़ दिया, पंदरा देन के बाद पता चला, उन दस शे चलो, कठे होके शेर को मार लेते हैं, इसलिए जो माबाप अपने बच्चों के लिए ज्यादा बड़े bank balance, ज्यादा बड़ी properties, ज्यादा बड़ी facility छोड़ के जाते हैं, असल में भो अपने बच्चों को सरकस के शेर बना जाते हैं, हम आज फैसला कर लें इस शो के जरिये कि भले दो दिन भूखे रह लेंगे लेकिन अपना शिकार खुद मार के खाएंगे क्योंकि हम लोग नीचे से आएं हर हर फिल्ड में दो किसम के लोग होते हैं ग्रास रूटर्स और पैराशूटर्स फर्क सिर्फ इतना है ग्रास रूटर्स सिर्फ ऊपर को जा सकते हैं और पैराशूटर्स सिर्फ नीचे को आ सकते हैं दुनिया की कोई पैराशूट्स ऊपर नहीं लेकि जाती है आदमी को